खान और आप देख रहे हैं prahar times. इस समय मौजूद है मुम्ब्रा के एमएम वली पर, जहां पर हॉकर्स जोन कई साल पहले बनाकर दिया गया था, लेकिन यहां पर जो है मार्केट लगी नहीं। और यहां पर देखेंगे आपके बड़े बड़े गाले बन गए हैं। किसके गाले हैं, किसने बना के दिया, यहां पर जो है मीटर भी लगा हुआ है। और आज यहां पर जो है रीदा रशीद ने विज़िट किया है। हम उन्हीं से बात करेंगे कि आज आप यहां पर पहुंची हैं, आपका ऐसा कहना है कि यहां पर बहुत बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है, गाले बन गए हैं, मीटर लगे हुए हैं, किसके ये गाले हैं, क्या बताना चाहेंगे आप?
सभी को सलाम अलैकुम, नमस्कार, जय भीम। मेरे को ये तो नहीं मालूम किसके गाले हैं। गाले तो हमें जितना पता है ये टीएमसी ने बना के दिया था हॉकर्सों के लिए, जो एमएम वली में हॉकर्स की एक सिटी बन गई थी। इतना ये जहाँ हम खड़े हैं ये पुराना टेक्चर है, ये सब नए बने हैं। आप लोग ने भी मेरे साथ आप घूमे हो। अभी ये किसके लिए बने हैं आप लोग ने देखा है। वहाँ पर वो जो अभी मैंने एक क्लिप देखा था, क्या विधान भवन में बताया गया था वो सिरप के बॉटल के बारे में, वो बटन के बारे में। तो इस तरीके से सब चीज़ बताया गया था, वो भी मैंने देखा था। लेकिन मुम्ब्रा में हर दिन हम लोग सुनते हैं क्या बाबा इस तरीके से सब चीज़ चल रहा है। लेकिन आज मैं आप लोग के साथ घूम रही हूँ, एक एक जो बना है टेक्चर उसके अंदर आप लोग ने देखा ड्रग्स की सभी सामग्री वहाँ मिल रही है आपको, बॉटल्स मिले आपको, वो जो पत्ते होते हैं जो आप लोग से मुझे भी मालूम पड़ा, माचिस के इतने बड़े सारे सारे डब्बे हैं। और एक मैं तो ये सवाल करती हूँ टीएमसी से और यहाँ के स्थानिक लोगों से जो नेता अपने आप को बोलते हैं, ये मीटर किसके नाम पे लगा है, तो ये मालूम पड़ जाएगा ये दुकानें किसकी है और ये किसका। मैंने ये भी सुना है कि काफ़ी नगरसेवकों में ये बांटा गया है कि ये इसका है, ये इसका है करके। लेकिन क्या है, गरीब कहाँ है ये सब चीज़ों में, डेवलपमेंट में गरीब कहाँ है? गरीब के नाम पे हमेशा मुम्ब्रा में डेवलपमेंट हुआ, खाया कौन, उसका इस्तेमाल कौन कर रहा है? ये सालों साल से बन के पड़ा हुआ है, सालों साल, मतलब आज 6 साल से तो मैं सुन रही हूँ ये बना हुआ है, लेकिन इसका इस्तेमाल कौन कर रहा है? इसका इस्तेमाल मैंने ये भी सुना है यहाँ के जो ड्रग्स बेचने वाले लोग हैं उन्होंने यहाँ बैठक बना दी है कि हमसे खरीदेंगे वो यहाँ जाके ड्रग्स पी सकते हैं बैठ के, ये तक सुना है। मतलब क्या हो रहा है? बाजू में स्कूल है, उसकी हालत आप लोग ने देखा है, मैं भी जा जाके उधर मेहनत कर रही हूँ। लेकिन ये करोड़ों रुपया, कितने करोड़ लगे हैं ये डेवलपमेंट करने के लिए। आज देखो ये बंद पड़े हैं और जो खुले हैं, मीटर लगा हुआ ना, वही तो मैं पूछ रही हूँ, ये मीटर किसके नाम के है, किसके फैमिली के नाम के है, किसके रिश्तेदारों के है, किसके उनसे कार्यकर्ताओं के नाम पे है?
मीटर भी सब में लगा हुआ है, सब में मीटर है।
निकालना चाहिए और इंशाल्लाह निकालेंगे। लेकिन ये हॉकर्स लोग को भी मेरी एक मैसेज है, जब हमारे हक की चीज़ कोई बन के रखी हुई है उसके लिए हम क्यों नहीं लड़ते? क्यों दलालों के पीछे पड़े पड़े हैं? क्यों हम वो दलालों को हमारा रोजी रोटी कमाने के जगह का हम पैसा भर रहे हैं, क्यों इसके पीछे आंदोलन नहीं करते? क्यों हमारी चीज़ है, हमारे हक की, हमारे नाम की है और मैं हॉकर हूँ तो मुझे यहाँ मिलना चाहिए। अच्छा ठीक है, मिलना चाहिए और ये बना है तो इसको यूज़ क्यों नहीं किया दिया जा रहा है? क्यों नहीं वो हॉकर्स लोग को यहाँ भेजा? क्यों नहीं पब्लिक को बोला जा रहा है एक हॉकर का सेंटर बना है तो वहाँ जाइए करके? लेकिन बोलते हैं ना, ऐसी अनेक चीज़ें बनी हैं। पहला
उस समय काफ़ी ये हो रहा था कि ये काफ़ी अलग पड़ रहा है हॉकर जोन, कहीं रास्ते के किनारे चाहिए, ये काफ़ी अलग थलग हो रहा था, इसी भी बात याद।
इसका मतलब ये प्लानिंग से बनाया है, बनाने वालों को मालूम नहीं था, टीएमसी के उस टाइम के ऑफिसरों को मालूम नहीं था ये शहर के पीछे दिख जा रहा है, लोग यहाँ नहीं आएंगे, मतलब खाली कब्जा के नाम पे बनाया है ये थोड़े टाइम में ये टूट जाएगा और यहाँ पर टावर आ जाएगा, मतलब कौन हॉकर कौन गरीब, यही होने वाला है। तो इसी तरीके से प्लानिंग है, ये कब्जा का एक प्लानिंग है। किसका पैसा जा रहा है? आज सरकार का पैसा गया और आम नागरिक का पैसा गया है, कैसे बने? इसी तरीके से हज़ारों करोड़ के मालिक बन रहे हैं ना, इसी तरीके से तो 500 5 लाख स्क्वायर फुट यही डेवलपमेंट है।
मैडम, लेकिन इतना बड़ा जो ये आप भ्रष्टाचार का आरोप लगा रहे हैं और गाले भी आपको अभी पता नहीं है कि किसके गाले हैं किसका नहीं है। और एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ कि वहाँ देखिए वो फॉर रेंट और मोबाइल नंबर भी लिखा हुआ है,
खुला दिखा है, खुला सामने है, रेंट पे है, सेल पे है, हॉकर्स के है, भाड़े पे है, खरीदने पे है, तो ये तो सब चल ही रहा है ना इधर।
भाड़े पे देने के लिए।
वही तो हम बता रहे हैं कि ये गाले किसके हैं। जैसे मैंने सुना कुछ नगर सेवकों में बढ़ गए हैं यहाँ पर ये गाले, तो कौन नगर सेवक है और ये किसके रिश्तेदारों को दिया है, किसके कार्यकर्ताओं को दिया है, ये इंशाल्लाह आगे भी निकालने की कोशिश करूँगी और निकालूंगी। यार कोशिश क्या करना है, अभी तो मुम्ब्रा में काम ही करना है क्योंकि काम हुआ नहीं है। देखिए ये भी चीज़ का जब ओपनिंग हुआ था ना, ये मैं बहुत छोटी हूँ उनका नाम लेने के लिए, लेकिन ये ओपनिंग हुआ था उनके जन्मदिन पे।
किसके?
राष्ट्रवादी के बहुत बड़े नेता हैं, मैं बोला ना उनका नाम लेने में बहुत छोटी हूँ, लेकिन देखिए आज उनके सामने ये मैं फ़ोटो रखना चाहूँगी और ये फ़ोटोज़ दिखाना चाहूँगी। क्या होता है बर्थडे वाले दिन? बर्थडे वाले दिन किसी को ठगा नहीं जाता है, बर्थडे वाले दिन किसी गरीब के नाम से इस तरीके से कब्जा नहीं किया जाता है। ठीक है, हो चुका है तो इंशाअल्लाह ऐसा होने नहीं देंगे और बचाने की कोशिश करेंगे। और ये भी ध्यान रखूंगी कि किसको रेंट पे देना है, किसको सेल करना है, वो कौन है, किसके है और इनको किसने दिया है, क्योंकि एक्चुअल हॉकर्स तो वहीं बैठे हैं वापस से। अगर यहाँ पर रेंट और सेल चल रहा है तो उन लोग क्या कर रहे हैं रास्ते पे बैठ के। इंशाअल्लाह आने वाले कल में इस पर ध्यान रखा जाएगा।
अच्छा, आप कह रही है पता नहीं किसका, लेकिन यहाँ पर ऐसा लग रहा है लाइट बिल भी आती है। देखो एक लाइट बिल वहाँ पर लगा हुआ है, तो वो आप देखिए किसके नाम से है, क्या है।
ना तो किसका है देखो,
क्या नाम लिखा?
इमरान अहमद शेख, गाला नंबर 167। गाला नंबर तो लिखा नहीं है लेकिन इस पे गाला नंबर है। बस यहाँ का एड्रेस है, क्या है, ठीक है, वो गाला नंबर कुछ और होगा इधर ही आजू बाजू, उस पर गाला नंबर लिखा है क्या? चलिए आने वाले कल में पता चलेगा हमें क्या किस तरीके से ये बिल के नेता, ये बिल के
ये कौन से महीने की बिल है? ये
ये जुलाई
जुलाई के।
8 तारीख जुलाई का है, 7वां महीना। तो देखेंगे आगे चल के किसका है, क्या है, किसको अलर्ट हुआ है, कौन किस में डिवाइड हुआ है, किसको कितना हक मिला है और इसके आगे इधर क्या फ्यूचर प्लानिंग है उनका, वो भी मालूम पड़ेगा। लेकिन इस तरीके से मुम्ब्रा में BIRTHDAY OPENING हुआ है और इस तरीके से गरीबों को ठगा गया है। तो बस ये सभी के सामने है, खाली कोई लोग पहुँचते नहीं हैं और इंशाल्लाह सभी ऐसे सभी जगह पे पहुँचेंगे हम लोग अभी आगे।
तो अभी इसको लेकर ये मार्केट में जो गाले बने हैं, किसके गाले हैं, कौन लोग हैं, वो मीटर कैसे लगा, मनपा ने किसको दिया, ये सब का आप आगे कैसे फॉलोअप लेंगी, कैसे इसका खुलासा करेंगे?
एक लाइन भूल गए, यहाँ ड्रग्स पीने के लिए कौन भेजता है, यहाँ ड्रग्स कैसे पहुँचता है, वो भी हम लोग मालूमात करेंगे। और आगे चल के अभी आप लोग के सामने ही भागे, मतलब अपन जब गुस्से तभी सब लोग भाग रहे थे।
यहाँ भी कुछ अभी बैठे हुए थे, पी रहे थे,
ठीक है, आगे चल के देखेंगे कौन ऐसा ड्रग्स बेचने वाला है, क्या इन लोग नेताओं के ध्यान में होने के बाद भी ये जगह उसको अलर्ट की है शायद किसी ड्रग्स वाले को कि यहाँ भेज दे, यहाँ बैठ के ये ऐसे शॉप, कुछ शॉप खुले पड़े हैं जिसमें वो लोग बैठ के पी रहे। इंशाल्लाह आगे चल के इस पर किसका है क्या है, आगे चल के देखते हैं इस पर कैसा भी पेपर वर्क होगा वो इंशाल्लाह करके आगे किसको मिला है, किसी गरीब का हक है उसको मिला है या नहीं मिला है, उस पर भी ध्यान दूंगी।
आगे फॉलोअप कैसे लेंगे इसका, क्या करेंगे? तो आपने सुना, ये जो आप देख रहे हैं कि ये पुराना जो है मार्केट हॉकर्स जोन यहाँ पर बनाया गया था, ये स्ट्रक्चर वो है। उसके बाद जो है आप देखेंगे इस तरह से यहाँ पर गाले बनाए गए हैं और बहुत सारे कई गाले यहाँ पर ऐसे हैं और मीटर भी यहाँ पर लगा हुआ है, लेकिन सभी गाले जो है बंद है। किसी में शटर में ताला लगा हुआ है, कई गाले ऐसे हैं जिसमें अभी शटर भी नहीं लगा हुआ है। जो इस तरह के खुले गाले हैं उसमें लोग बैठकर यहाँ पर नशा भी कर रहे हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि मुम्ब्रा की जो मेन रोड है वहाँ पर पूरे हॉकर्स भरे हुए हैं और हॉकर्स जोन ना मिलने की वजह से रोड पर हॉकर्स धंधा लगाने को मजबूर है। कई बार हॉकर्स मांग भी कर चुके हैं शासन प्रशासन से कि उन्हें हॉकर्स जोन दिया जाए, लेकिन उसके बाद भी कोई सुनवाई नहीं हो रही।